नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। NewsClick से जुड़ी हुई एक बहुत बड़ी खबर और देखिए सुर्खियों में छाई हुई Prabir Purkayashta NewsClick के संपादक कह लीजिए जो मेन लीड रोल पर हैं, जिनके खिलाफ ये धोखाधड़ी का आरोप है। अब दिल्ली हाई कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिया है और ये हुआ है ED की याचिका पर। देखिए पहले ED को मना कर दिया गया था कि इस वेबसाइट से जुड़ी, इस NewsClick के संपादक से जुड़ी कोई भी जांच ED नहीं करेगा, लेकिन अब ED ने उस सुरक्षा को हटाने के लिए एक याचिका डाली दिल्ली हाई कोर्ट में और दिल्ली हाई कोर्ट ने Prabir Purkayashta इसके साथ साथ NewsClick प्राइवेट लिमिटेड को नोटिस जारी कर दिया। फिर क्या था, देखिए हड़कंप मचा हुआ है इसलिए क्योंकि पहले तो छियासी करोड़ का मामला, लेन देन का मामला, किसको दिया गया पैसा, कौन कौन उसमें शुमार है। इसके साथ मैं आपको बता दूं NewsClick की अगर आप बात करें तो पहले NewsClick ने अपने दर्शक को गहन रिपोर्टिंग के माध्यम से आकर्षित किया था, लेकिन देखिए ये गहन रिपोर्टिंग किसी और मामले में था। ये china फंडेड है और इसमें विदेशी फंडिंग की जो जांच हो रही है, ED ने अब कमर कस ली है और देखिए गाज गिर गई। इसके पहले मैंने आपको बताया था इस खबर से जुड़े मामले में कि पहले भी NewsClick के संपादक के फ्लैट को जब्त किया गया था, जिसका मूल्य अगर मैं बता पाऊं और उस फ्लैट का तो वो चार दशमलव तीन एक करोड़ का था। और अब ये कहा जा रहा है कि NewsClick के संपादक पर गाज गिरी है। अब मैं आपको दो नाम बताऊंगी, तीस्ता सीतलवाड़, जिसका जो मामला है वो गुजरात दंगों से रिलेटेड चल रहा था, उनको भी पर कहा जा रहा है कि उनके परिवार को 40 लाख देने का भी ये आरोप है NewsClick के ऊपर और ED को शक है। इसके साथ साथ सीपीएम नेता, उनके ऊपर भी ये लगाया जा रहा है कि उनके ऊपर भी जांच होगी। NewsClick ने सीपीएम नेता को भी करोड़ों की लेन देन की है। जेल में एक बंद गौतम नाम के शख्स को ED को यह शक है कि गौतम नाम के शख्स को जो अभी जेल में बंद है उसको भी NewsClick ने पैसे देने का काम किया है। फिर क्या था, देखिए Prabir Purkayashta पर यह बहुत बड़ी गाज गिर चुकी है। इसके साथ मैं आपको बता दूं यह भी खबर सामने आई है जिसका यह मेन लीड रोल है इस पूरे मामले में, जो कि अमेरिकी अरबपति है, बिजनेसमैन है, उसका नाम है नेविल सिंघम। और देखिए कहा जा रहा है कि सिंघम और यहां पर कहा जा रहा है कि किसी और भी विदेशी फंडिंग के द्वारा ये लेन देन की जा रही थी और इसमें दो तीन नाम से ज्यादा अब और भी खुलासे हो रहे हैं। अब चलिए थोड़ी से पैच, अब चलिए थोड़ी देर चर्चा कर लेते हैं कि कितने लाख करोड़ का जो लेन देन है वो NewsClick ने किया था और कौन-कौन से वो बिजनेसमैन हैं, कौन-कौन से शहरों में बैठे वो लोग हैं जिसको NewsClick लगातार पैसे पहुंचा रहा था। पहले तो इसने NewsClick ने ये बातें कही कि हम सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक मुद्दा उठाते हैं और देखिए ये एक पोर्टल है और जिस तरीके से इसके जो संपादक हैं उनके ऊपर पहले ED की याचिका पर अब गाज गिरी है, पहले ED को रोक दिया गया। अब चलिए बात कर लेते हैं कि किस तरीके से आगे कार्रवाई होगी और कितने खुलासे इसमें हो रहे हैं। पहले तो मैं आपको बता दूं कि तीस्ता सीतलवाड़ के परिवार के सदस्य को यह मामला सामने आया। ED को यह भी पता चला है कि 40 लाख का हस्तांतरण किया गया था। इसके साथ ही पत्रकार हैं और लेखक हैं परम जॉय गुहा ठाकुरता, उनका नाम शामिल है। आगे सुन लीजिए, प्रकाश करात अमेरिकी अरबपति सिंघम के बीच पैसों की लेन देन हुई है और इसी वजह से ये बहुत बड़ी गाज। आगे मैं आपको बता दूं, ये कहा जा रहा है कि अब कुछ और कर्मचारी है जिनको बहत्तर लाख रुपए NewsClick ने दिया था। दर्शकों, NewsClick ने लगातार देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi की छवि खराब करने की कोशिश की है। इसके साथ मैं आपको बता दूं, जब पता चला कि आखिर ये इतनी नेगेटिविटी ये जो पोर्टल है वो क्यों फैलाता है, ये जो साइट है ये क्यों फैलाता है, तो पाया गया कि अमेरिकी बिजनेसमैन का इसमें हाथ है और ये china फंडेड है। इसके साथ मैं आपको बता दूं, अब बात सामने आ रही है, जब यह मामला उठाया गया, सदन के नेताओं ने उठाया, उसके बाद भी ना Congress ने चुप्पी तोड़ी, ना टीएमसी ने चुप्पी तोड़ी। और अब तो पहले ये फ्री प्रेस की बात करते थे, क्या ये फ्री प्रेस है? कई बार अनुराग ठाकुर ने भी इस मामले को उठाया है। इसके साथ मैं आपको बता दूं, लगातार कहा जा रहा है पीयूष गोयल कैबिनेट मिनिस्टर जमकर हमलावर, उन्होंने कहा कि ये तो पहली बार नहीं है, Congress तो पहले से ही 2008-9 से china को मदद करती आई है और इतिहास में ये शुमार है। तो देखिए, लगातार नेताओं के बयान भी मैं आपको पहले बता चुकी हूं और NewsClick का मामला अब सरकार के पास है, ED के पास है। बहुत जल्द आरोपियों को जेल में बंद किया जाएगा। इसके साथ मैं आपको बता देती हूं, बहत्तर लाख का हस्तांतरण, इसके पहले फ्लैट जब्त किया गया, कुर्की जब्ती हुई, इसके साथ ही छियासी करोड़ का पूरा मामला। अब यही नहीं, ये जो आंकड़े हैं यही नहीं रुक रहे हैं। देखिए मैं आपको बता देती हूं, एक नेता है सीपीआईएम के, उनका नाम है प्रकाश करात, उन्होंने नेविल सिंघम से पैसों का लेन देन किया। और यहां पर तीस्ता सीतलवाड़, प्रकाश करात, इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं Prabir Purkayashta, नेविल रॉय सिंघम, ये चार नाम तो देखिए बिल्कुल ठोस सबूत इसके लिए मिल गए हैं कि इन चारों की मिलीभगत इस मामले में है। ED गहनता से इसकी जांच कर रही है। वैसे भी delhi high court ने अब नोटिस जारी कर दिया है इस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को, news click private limited company and Prabir Purkayastha को। आगे मैं आपको बता दूं, ईमेल की पूरी जांच चल रही है, खंगाले जा रहे हैं ईमेल्स। इसके साथ साथ कहा जा रहा है कि सबूत मिटाने का भी आरोप NewsClick पे लगाया गया है कि NewsClick ने अपने ईमेल से कुछ ईमेल्स को गायब किया है। और देखिए ED के जांच में सब कुछ सामने आ जाएगा, जहां पर कहा जा रहा है बहत्तर लाख का हस्तांतरण जिसकी जांच ED कर रही है, मामले में जल्द आरोप पत्र दाखिल हो जाएगी। जिसके साथ मैं आपको बता दूं, ED ने अब चलिए जांच में क्या क्या पाया है मैं आपको उस पर चर्चा कर लेती हूं।
ED ने जांच में पाया कि NewsClick ने जेल में बंद कार्यकर्ता गौतम नवलखा को वेतन के रूप में सुनिए कितने लाख दिए हैं। इन्होंने गौतम नवलखा जो कि जेल में अभी बंद है उसको 17 लाख का ट्रांसफर, और देखिए ये ट्रांजैक्शन रिकॉर्डेड है। आगे मैं आपको बता दूं, NewsClick के एक शेयर धारक हैं और सीपीआईएम के IT cell के सदस्य बप्पादित्य सिन्हा को संतानवे लाख का भुगतान किया गया है। और ये पूरा मामला देश की छवि खराब करने से रिलेटेड है। और देखिए जब पाया गया कि आखिर ऐसे नेगेटिविटी देश में क्यों फैलाई जा रही है NewsClick के माध्यम से, तो यह आ गया कि यहां पर भारत में बैठे नहीं, विदेशी ताकतें भारत में हस्तक्षेप कर रही है और भारत में बैठे कुछ लोग हस्तक्षेप करने दे रहे हैं और उनकी पूरी मिलीभगत इसमें है। आगे मैं आपको बता दूं सूत्रों ने क्या पाया है। सूत्रों ने पाया कि ED इन फंड के अंतिम उपयोग की गहन जांच कर रही है, जहां पर न्यूयॉर्क टाइम्स की हालिया रिपोर्ट में दावा किया गया था कि ये आउटलेट एक वैश्विक नेटवर्क का हिस्सा है जिसे सिंघम से फंडिंग मिली थी, वही अमेरिकी बिजनेसमैन नेविल रॉय सिंघम। आगे मैं आपको बता दूं, जो चीनी सरकारी मीडिया मशीन के साथ मिलकर काम करता है। ED news click उसके प्रवर्तक और अन्य के खिलाफ आपराधिक जांच के हिस्से के रूप में सिंघम से जुड़ी संस्था जितनी है इसकी होल्डिंग कंपनी जो कि है PPK news click studio private limited, और इसमें छियासी करोड़ से अधिक के धोखाधड़ी वाले विदेशी फंडिंग की जांच कर रहा है। तो देखिए यहां पर गाज गिर चुकी है। दिल्ली हाई कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिया। Prabir Purkayashta, तीस्ता सीतलवाड़ के परिवार के सदस्य नेविल रॉय सिंघम, जेल में बंद गौतम, सबके मामले में अब गहनता से जांच हो रही है। देखने वाली बात होगी कि अब नोटिस के बाद और कितनी संपत्तियां ED कुर्क करती है, जब्ती करती है। इसके साथ साथ Prabir Purkayashta अब क्या इस पर चुप्पी तोड़ते हैं, ये बहुत देखिए बहुत गंभीर विषय है। पीयूष गोयल ने भी बीते दिन बोला देश की सुरक्षा में, उनके यही शब्द थे, देश की सुरक्षा में एक गंभीर विषय पर मैं बात करने आया हूं। देश की सुरक्षा से ये जुड़ा हुआ है। हमेशा ही चीन हस्तक्षेप करता है और सबसे बड़ा हाथ इसमें Congress पार्टी का रहा है, ये इतिहास पुराना है। ये NewsClick के जो जांच हुई थी उसको पीयूष गोयल ने कहा कि हम पूरे के पूरे इस मामले को जांच कराएंगे और जो भी दोषी है इनमें, जो भी गलत तरीके से फंडिंग लेकर ये काम करते हैं, जनता को बेवकूफ बनाने का काम करते हैं, उस पर हम जल्द एक्शन लेंगे। चलिए देखते हैं, लगातार मैं आपको पल पल का अपडेट इस खबर से जुड़ी दे रही हूं। आगे भी दिल्ली हाई कोर्ट के नोटिस के बाद कार्यवाही कैसे बढ़ती है कोर्ट की, देखने वाली बात होगी, उस पर भी आपको मैं अपडेट करती नजर आऊंगी। बहुत शुक्रिया, जो भी आपकी राय जरूर रखें।